So hello everyone, welcome to next vlog. मैं हूं Jojo Wheelie और आप लोगों के लिए लेकर आया एक और नया वीडियो जिसके अंदर आज हम बात करने वाले हैं प्रोडक्ट आई यूज़ में Vivo Y200e के बारे में। क्यों मैंने फ़ोन लिया और क्या सारी चीज़ें थी और क्या मेरे सोच थी, इसके ऊपर आज वाले ब्लॉग में हम बात करेंगे। मगर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि अगला वीडियो प्रोडक्ट आई यूज़ में कौन सा होना चाहिए। सेम टाइम पर ऐसा कोई भी कंटेंट आप मिस ना करें, इसलिए बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसे कंटेंट हम बहुत सारे क्रिएट करें वो आप देखते जाएं। तो ये वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, जो Vivo Y200e जो है ये मैंने इसलिए लिया क्योंकि मेरे एक दोस्त के पास में उसने फ़ोन ख़रीदा और दो दिन पहले ख़रीदा and he was very happy. तो मैंने सोचा कि मैं भी vivo आउटलेट पे जाके फ़ोन देखता हूँ। बेसिकली मैं अगर मेरी बात करूँ तो मैं इस वक्त काम में ले रहा हूँ एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा और मेरा भाई काम में ले रहा है फिफ्टीन प्रो मैक्स। बट क्योंकि मम्मी को गिफ्ट करना था तो मुझे एक ऐसा फ़ोन चाहिए था जो बजट फ्रेंडली भी हो, जिससे कभी-कभार मेरी मम्मी अगर कुछ मेमोरी क्रिएट भी करना चाहे तो कर सकें। फाइव जी होना चाहिए और दिखने में अच्छा होना चाहिए। साथ में जब मैं vivo आउटलेट पर गया तो उन्होंने मुझे एक दो चीज़ें और बताई जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी थी। तो सबसे पहले बॉक्स से शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले जब आप फ्रंट में देखते हैं तो Vivo Y200e की आपको ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। फाइव जी यहाँ लिखा हुआ है। कुल मिला के दो कलर्स में मिलता है, जिसमें हल्का सा ब्लू ब्लैक जैसा टोन है और दूसरा ऑरेंज कलर का आपको टोन मिल रहा होता है। अगर मैं स्पेसिफिकेशंस की बात करूं तो सबसे पहले एक तो ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था फॉर my mom, क्योंकि एज के साथ ना आपका विजन थोड़ा सा कम हो जाता है। अब ये जो फ़ोन है इसके अंदर 120 हर्ट्ज़ की अल्ट्रा विजन Amoled Display मिलती है। तो अब ये समझो कि हम जितने भी हमारे घर में लोग हैं वो बेसिकली फ़ोन ना कॉल करने से ज़्यादा काम में ले रहे होते हैं यूट्यूब पे वीडियो देखने के लिए। And thank you so much, अगर आप में भी कोई ऐसा वीडियो देख रहे हैं मेरा तो बहुत बहुत शुक्रिया। सो, अगर स्क्रीन क्वालिटी अच्छी होगी तो आपका ना व्यूइंग कैपेसिटी थोड़ी सी अच्छी हो जाएगी। आप वीडियो को देखते हुए ना आपकी आंखों में ऐसे नहीं लगेगा कुछ अजीब सा, बहुत अच्छी क्वालिटी आपको दिख रहा होगा। सेम टाइम पर डुअल स्टीरियो स्पीकर है। कंपनी का कहना है कि 300% बहुत क्लियर ऑडियो है, ये वो सारी बातें। अगर मैं ऑल ओवर बात करूँ तो मुझे ऑडियो क्वालिटी अच्छी लगी है, मैं आपको अभी थोड़ी देर में टेस्ट करके भी दिखा दूंगा। उसके अलावा स्नैपड्रैगन 5G प्लेटफॉर्म पे ये बेस्ड है और लेटेस्ट जनरेशन स्नैपड्रैगन प्रोसेसर है। उसके साथ में आपको 44 वॉट का फ्लैश चार्जर मिल रहा होता है। आज के टाइम जितने भी हम फ़ोन काम में ले रहे हैं, अगर उसमें आपकी चार्जिंग स्पीड फास्ट है तो आपका टाइम बच रहा होता है। क्योंकि दोस्तों जो मेरे को ज्ञान मिला, क्योंकि मैं टेक्निकल रिव्यूअर नहीं हूँ, मैं जो खुद खरीदता हूँ वो उसका रिव्यू आप लोगों के सामने लेकर आता हूँ। सो बेसिकली फंडा ये है कि अगर आप अपने फ़ोन को रात भर चार्ज पे लगाते हो या बहुत देर पे चार्ज पे लगा के इधर उधर काम कर रहे होते हो तो आपके फ़ोन की लाइफ साइकिल जो बैटरी की वो बहुत कम हो जाती है। तो बेसिकली फॉर्मेट यही है कि जब तक आप फ़ोन चार्ज लगाएं तब तक देखते रहें कि हाँ होता है ना कि आधे घंटे में मेरा फ़ोन चार्ज करके मैं मेरा काम चला जाऊं, रात भर चार्जिंग पे नहीं लगाना चाहिए। पर इस पे आप मुझे कमेंट कर सकते हो जो टेक्निकल रिव्यूअर है कि इज इट ट्रू और नॉट कि रात भर फ़ोन चार्ज लगाना ऑटो कट हो जाता है, वो सारी चीज़ें।
नीचे की तरफ इसमें 500 हंड्रेड एम एच की बैटरी, तो 500 हंड्रेड एम एच एक अच्छी साइज़ है बैटरी की, मतलब कैपेसिटी अच्छी है। अगर मैं बात करूँ एम आर पी की तो तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का ही आ रहा है, मगर मुझे थोड़ा कम में पड़ा, तो मुझे एग्जैक्ट बीस हज़ार रुपये में ये फ़ोन अवेलेबल था जो vivo डीलरशिप है उसके ऊपर। अब आपको फ़ोन खोल के दिखाते हैं। सो, सबसे पहले फ़ोन के साथ क्या-क्या आता है वो उन चीज़ों के बारे में बात कर लेते हैं। एक बॉक्स, बॉक्स के अंदर आपको कुछ इस प्रकार की ब्रिक मिलती है 44 वॉट की, और इसको साइड में रख देते हैं। उसके साथ में यहाँ पर आपके पास में एक सिम इजेक्टर टूल आपको मिल रहा होता है और उसके साथ में मिलती है केबल। अगर मैं केबल की साइज़ की बात करूँ तो करीब करीब इतनी बड़ी केबल मिल जाती, तो एक मीटर अप्रॉक्सीमेटली होगा ये केबल बिना किसी चीज़ के। ठीक है, मतलब बहुत लंबी भी नहीं है तो बहुत छोटी भी नहीं है। एक तरफ आपको सी मिलता है और दूसरी तरफ यू एस बी ए मिलता है। सो सिर्फ यही काम आएगी क्योंकि आजकल मेरे जैसा फ़ोन है वो सी टू सी हो चुका है। उसके साथ में आपको एक ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है और अच्छी बात है कि कंपनी आपको एक कवर दे रही है और उसके साथ में कुछ यूज़र मैनुअल और वारंटी कार्ड जैसी सारी चीज़ें आपको मिल रही होती है और उसके साथ मिलता है फ़ोन। अब अगर मैं बात करूँ सबसे पहले फ़ोन की तो आप पीछे से शुरू करते हैं। एक तो फ़ोन लाइट वेट है, जैसे अगर मेरे वाले पे तो मैंने कवर भी लगा रखा है, मगर आप इस फ़ोन को ऐसे देखोगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा वजन वाला फ़ोन नहीं लगेगा। vivo की बहुत ही खूबसूरत यहाँ आपको ब्रांडिंग दिखती है, जिसके साथ मिलते हैं आपको तीन कैमरा और उसके साथ मिलता है एक फ्लैश, और नीचे की तरफ spherical high resolution, spherical high resolution यहाँ पर नीचे की तरफ लिखा हुआ है। अब पीछे की तरफ एक तो ना ये फ़ोन मुझे इसलिए अच्छा लगा क्योंकि देखो मम्मी के हिसाब से ना मुझे थोड़ा वाइब्रेंट कलर लेना था। इको फाइबर लेदर बोलते हैं इसको कंपनी, और ये थोड़ा सा ना ग्रिपी भी है। जैसे मैं अगर मेरे फ़ोन की बात करूँ वो बिल्कुल ग्रिपी नहीं है, हाथ से छूटता है, तो ये ग्रिपी होने की वजह से बहुत अच्छा है। सेम टाइम साइड का जो फ्रेम है ये है तो ग्लॉस और दिखने में बहुत प्यारा है, ऑल्दो इस पर हल्के फुल्के आप देख सकते हो कि हल्के फुल्के हाँ जो फिंगरप्रिंट्स है वो हो जाते हैं, पर अब मैक्सिमम जो लोग हैं वो फ़ोन को वैसे भी कवर में रख रहे होते हैं। ऊपर की तरफ यहाँ पर आपका फ्रंट कैमरा मिलता है और उसके नीचे की तरफ इन बिल्ट स्क्रीन के ऊपर ही आपको मिल रहा होता है इसके अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर। ऑल्दो मेरा काम नहीं करेगा क्योंकि मेरा फ़ोन नहीं है ना यार, मेरी मम्मी का फ़ोन है, मगर फिर भी जो फ़ोन है इसकी बिल्ड क्वालिटी वाइज बहुत अच्छा है। अब ये तो रही बिल्ड क्वालिटी वाली बात जो हम छूकर महसूस करते हैं। अब मैं दिखाता हूँ इसका स्क्रीन रेजोल्यूशन और उसके साथ में एक ऑडियो का आपको फीडबैक। सो दोस्तों सबसे पहले फ़ोन के कोने पर यहाँ पे आपको पावर बटन मिलता है, उसके साथ वॉल्यूम कम ज़्यादा करने वाला राइट हैंड तरफ, और अब दिखाते हैं आपको वीडियो।
और आप लोगों के लिए लेकर आए एक और नया blog जिसके अंदर आज हम बात करने वाले हैं बिल्ड योर ओन ड्रीम्स के लेटेस्ट लाइन ऑफ प्रोडक्ट जो कि है सील की।
सो, अच्छी खासी आपको इसके अंदर क्वालिटी मिलती है और वॉल्यूम जो है हम यहाँ से फुल कर देते हैं।
सो बहुत ही खूबसूरत आपके पास में सेडान आ चुकी है जो कि है पावरफुल और ज्यादा टेक्नोलॉजिकली अपडेटेड और बहुत खूबसूरत कलर्स में।
सो 300 यहाँ पर आपको वॉल्यूम मिलती है।
तो इस पूरे के पूरे ब्लॉग के अंदर हम इस सील की बात करेंगे, मगर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो।
अब ये तो रही स्क्रीन की क्वालिटी। अब इसके अलावा आपको दिखाते हैं फ़ोटोज़ की क्वालिटी। तो अगर आप फ़ोटोज़ की क्वालिटी की बात करो तो आप देख सकते हो कि कितनी क्लियर आपको यहाँ पे पिक्चर्स मिल रही होती है। और अगर आप वीडियो की बात करो तो वीडियो के अंदर भी आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के अंदर वीडियो मिल रहा होता है। सो अगर कोई कंटेंट क्रिएट भी करना चाहते हैं इस फ़ोन से तो वो इस फ़ोन से कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं। अब ये तो रही यहाँ की सारी बातें। अब बताते हैं आपको बेसिक और सारी चीज़ें। तो इस फ़ोन के अंदर आपको सबसे पहले जो अच्छी चीज़ मिलती है वो ये है कि Snapdragon fourth generation two octa core four N M processor मिल रहा होता है। साथ में ये जो फ़ोन है ये आपको six G B RAM plus eight G B RAM दोनों ऑप्शंस में मिलता है, plus one twenty eight G B जो इसमें हार्ड ड्राइव होती है उसके अंदर। साथ के अंदर six point six seven one twenty hertz का अल्ट्रा विजन AMOLED display मिल रहा होता है। फ्रंट रियर में कैमरा मिल रहा होता है और उसके साथ में मिल रहा होता है बहुत ही अच्छे स्पीकर्स। सो, हमको तो बहुत मज़ा आया इस फ़ोन को काम में लेके, हालांकि मम्मी का फ़ोन है, मगर फिर भी अगर आप लोग एक अच्छा बजट में फ़ोन देख रहे हैं तो आप vivo के इस फ़ोन के ऊपर जा सकते हैं। आ, कोई और भी फ़ोन ले सकते हो, this is not a paid video, पर टिल नाउ हमको बहुत अच्छा लगा इस वीडियो के अंदर इस फ़ोन को एक्सपीरियंस करना। तो आप लोगों को भी अगर ऐसा लगे तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि अगला वीडियो हम कौन सा बनाएं। और प्रोडक्ट आई यूज़ को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इट्स फ्री ऑफ कॉस्ट और इससे हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प हो रही होती है, हमारा सपोर्ट हो रहा होता है। और बेल आइकन को दबा दें ताकि ऐसा कोई भी कंटेंट मिस ना हो। सो, अब अगर आप लोगों को एक्सपीरियंस करना है तो आपके नियरेस्ट जो भी vivo डीलरशिप है आप वहाँ पर जाओ, फ़ोन को एक्सपीरियंस करो, कि पिक्चर विक्चर खींच के देखो और वीडियो को एंड करते हैं। स्टे हैप्पी स्टे हेल्दी, मिलेंगे अगले ऐसे ही इंफॉर्मेटिव कंटेंट के साथ में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारा कंटेंट एंजॉय करते जाइएगा। Bye bye.